दो बैट्रेया होती है अब आपके पास कुछ भी नहीं है अभी तो मैं आपके पास सिर्फ बैट्री तो आपके पास 27.9 28.2 volts है पच्चिस के उपपर हो नी चाहिए अगर आपके पच्चिस के उपर नहीं है तो राम राम जी की पैसे वापस करो घर जाओ अब मैं बैटरी ओन कर रहा हूं अगर फेलियर होता है तो यह चल रहा है कि नहीं है अब मैं अप्यू स्राइट करूंगा यह मेरा अरे भैचन क्या हो रहा हुआ यह मैंने मास्टर अन कर दिया अप्यू मास्टर आउन अप्यू आउन चलो पीछे आजा बेटा अब आप देखेंगे नीचे अप्यू पेज फ अप्यू क्या होता मैंने को बताया था जो वन यह आप देख रहे हैं इस एरिया में जो पीछे आप देखते होंगे कभी-कभी दूवा निकल रहा है जहाद से वह अप्यू होता है तो इस विल गिव पावर तो अस ताकि जब पैसेंजर्स बोर्ड कर रहे हैं तो उनकी एर जब डीमत धाता हु मैंने को निकल जाती हार इंजीनियर हो जाता है है। क्कॉपट्र मिनिकल लाती है है तो इंजन साड करने के लिยनस पावर रहे देख एपटा है 100% अवेलिबल हो चिका है अब जनेटर पे जिरो परसें लोड है बलोड कवेग्ट ट्रिक कोशन बता है यह लोड के हो परसेंड क्योंकि हम एक्टर्ल पावर दिए एक्सटर्न यूज कर रहें ठीक है चलता है कि अंदर इसको बंद कर देतें अब गया करेंगे सबसे भैतरी काम हम करेंगे कॉपिप प्रपरेशन इस इस कॉल्ल कॉपिप प्रपरेशन सिंपल साफ अब अब अबस का इयर बिस चाहता है जितनी भी वाइट लाइट दिख रिए उसको बंद कर तो तो हम सिदा कुछ निकारेंगे वाइट बंद करेंगे इसको हम on कर देंगे this is our navigation system यह align होगा तो जिनको जिनको पता इसमे इसमे एक्सावरोमिटर्स होते हैं तो aircraft का self-sustained navigation system है अगर मेरे पास external navigation सारे फिल हो जाए तब भी मैं safe जगा पे लैंडिंग कर सकता हूं सिर्फ इस system के बदौलत अब रजास्टेडा के हो गया गया अब द अब मेरा APU स्टार्ट हो गया तो मुझे बाहर की पावर नहीं चाहिए बाहर की पावर कौन सी थी